दोस्तो मैं आपको बता दू अगर आप पुराने तरीके से माई फर्स्ट ब्लॉग अप्लोड करके सोच रहो कि मेरा वीडियो वाइरल हो जाएगा तो ऐसा नहीं है और ये भी आपको बता दू कि इस बंदे ने हार नहीं मानी टोटल 14 वीडियो अप्लोड किया और 14 वे मेरा माई फर्स्ट ब्ल्ॉग वाइरल हो जाए लेकिन काफी लोगों ने लाको लोगों ने माई फर्स्ट ब्लॉग अप्लोड किया लेकिन वाइरल कितने लोगों का हुआ काफी कम लोगों का लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ एक ऐसा सिक्रेट बताने वाला हूँ और आपको प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ कि अगर आप लागातार एक ही तरीके से my first blog upload करते हैं तो आपका भी my first blog वाइरल हो सकता है अब दोस्तों मैं आपको live proof दिखाता हूं कि किस तरीके से एक बंदे ने मात्र 14 वीडियोग करके अपने my first blog को viral किया है यज़कि दोस्तों मैं कोई भी बाते आपको ऐसे ही नहीं बताता इसलिए मैं इस वीडियो में आपको प्रूफ भी दिखा रहा हूँ यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा कि किस तरीके से दिमाग लगा कर यहाँ पे माई फर्स ब्लॉग को वाइरल किया गया है यहाँ पे दोस्तों देखिए यह एक चैनल है जो अभी एक महीने पहले बना हुआ है आपे देख सकते हैं अगस्त 6 को यह चैनल बना है 2022 मतलब कि एक महीने इस चैनल को बने हुए लगभग हो रहे है अब दोस्तों यहाँ पे मैं इनके वीडियो अगर दिखाऊ तो सबसे पह डाला वो भी वाइरल नहीं हुआ फिर इन्होंने तीसरा माई फस्ट ब्लॉग डाला चौथा माई फस्ट ब्लॉग डाला फिर माई फस्ट ब्लॉग डाला अलग अलग तरीकों से इन्होंने माई फस्ट ब्लॉग डालना शुरू किया फाइनली दोस्तों देख सकते हैं कि क के डेट में मतलब कि एक दीन हो रहे हैं माई फर्स ब्लॉग अपलोड किये हुए और इसके पहले इन्होंने जितने भी वीडियो अपलोड किये थे सब पे 100-200 से ज़्यादा व्यूज नहीं आ रहे थे लेकिन कल इनका माई फर्स ब्लॉग वाइरल हो गया अब जब मैंने इस वीडियो को चेक किया तो इस पर अभी आप देख सकते हैं कि 10,000 व्यूज जो है जाने वाले हैं यह देखिए अद्वर्टाइजमेंट भी आ रहे हैं और काफी जल्दी इनका चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा यहाप आप देख सकते हैं कि यह वीडियो है माई फर्स ब् वीडियो लेकिन यह सभी वाइरल नहीं हुए ठीक इनका 14 वीडियो जो है यहाँ पे वाइरल हो गया अब दोस्तों इसकी टाइटल डिस्क्रिप्शन के अगर बात करूं तो सारे वीडियो के मैंने टाइटल डिस्क्रिप्शन चेक कियें और यहाँ पे टाइटल डिस्क्र इन्होंने अप्लोड किया और फाइनले इनका एक वीडियो जो है यहाँ पे वाइरल हो चुका है तो आपको क्या करना है पहले इस वीडियो को ध्यान से देख लिजेगा जो बाते बता रहा हूं उसको समझ लिजेगा उसके बाद ही आप भी अपने माई फर्स ब्लोड को वा अब मैं सेकेंड वीडियो की बात करता हूं तो इन्होंने पुराने तरीके का इस्तमाल किया जो मियूजिक और जो वीडियो पुराने जिनके माई फर्स ब्लोग वाइरल हुए थे उस तरीके से इन्होंने देख सकते हैं कि वीडियो बनाया है लेकिन यह आइडिया काम नह किया क्योंकि दोस्तों जब यूटीब पे कोई नई चीज आती है वो वाइरल हो जाती है और फिर उसी तरीके को अपना के जब वीडियो अपलोड किया जाता है तो वो ट्रिक पुरानी हो जाती है फिर वो ट्रिक वाइरल नहीं होती है लेकिन अभी जो इनकी वीडियो वा कर सकते हो देख सकते हो इस वीडियो को मैं ध्यान से दिखा रहा हूँ आप इस वीडियो को देखिएगा सबसे पहले इसका थमनेल देखिए माई फर्स ब्लॉग मेरा फसल बरबाद हो गया ठीक है मतलब कि इन्होंने माई फर्स ब्लॉग बनाया है और इनका फसल बरबाद हो और आप देख सकते हैं किस तरीके से वीडियो को सूट किया गया है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने बोला कि हेलो दोस्तो मैं जो है गाओं से विलॉंग करता हूँ और हम मेरा फसल बरबाद हो चुका है और इस पर आप मुझे सपोर्ट करें इस पर इन् ने जो है वीडियो बनाया है जिससे कि इमोशनली लोग इन से कनेक्ट हुए हैं दोस्तो मैं आपको बता दू अगर आप पुराने तरीके से माई फस्ट ब्लॉग अपलोड करके सोच रहो कि मेरा वीडियो वाइरल हो जाएगा तो ऐसा नहीं है और ये भी आपको बता दू कि इस बंदे ने हार नहीं मानी टोटल 14 वीडियो अपलोड की है और 14 वे वीडियो में इसने कमाल कर दिया तो एक बार अगर माई फस्ट ब्लॉग वाइरल नहीं हुआ दो बार नहीं हुआ तो आप लोग हार मानके छोड़ देते हो कि यार मेरा तो माई फस्ट ब्लॉग च इस्तमाल आप भी कर सकते हो और सबसे बड़ी चीज़ अगर आपको बताऊं यूट्यूब पे एक्सपीरियंस ही खुद का काम आता है जब इसने वीडियो अपलोड करना शुरू किया तो ये एक्सपेरिमेंट कर रहा था एक वीडियो अच्छा ये वाइरल नहीं हुआ च जरूरी है लोग यहाँ पर हार कैसे मांजाते एक तरीके से वीडियो अपलोड किया और नहीं चला नहीं वाइरल हुआ तो चलो छोड़ देता है फिर वह दूबारा ट्राई ही नहीं करते हैं लेकिन अलग अलग तरीके से आप देख सकते हैं कि 14 बार इस बंदे ने सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएगा ऐसे ही यूट्यूब देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद